हेलो फ्रेंड्स, अगर आज हम अपने देश को देखें तो हम लोग देखेंगे कि हमारे देश में सिविल सर्विसेज और मिलिट्री सर्विसेज बिल्कुल अलग-अलग हैं। अगर आप सिविल सर्विसेज को ज्वाइन करना चाहते हैं तो सिविल सर्विसेज के लिए अलग एग्ज़ाम होते हैं और मिलिट्री सर्विसेज को ज्वाइन करने के लिए अलग एग्ज़ाम होते हैं। और जो भी सर्विस आप ज्वाइन करते हैं जनरली अपनी लाइफ टाइम आप उसी सर्विस में बिताते हैं। लेकिन मुग़ल रूल के दौरान इम्पीरियल सर्विसेज हुआ करती थी। वहाँ पर सिविल फंक्शंस और मिलिट्री फंक्शंस में कोई भी डिवीज़न नहीं रखा गया था। कहने का मतलब ये कि मुग़ल रूल के दौरान सिर्फ एक सर्विस हुआ करती थी और इन सर्विसेज में काम करने वाले गवर्नमेंट ऑफिशियल्स सिविल ड्यूटीज़ को भी परफॉर्म करते थे और मिलिट्री ड्यूटीज़ को भी। और इस तरह के एग्जाम्पल्स हम लोग पहले भी देख चुके हैं। हमने देखा था कि राजा टोडरमल को 1581 की क्राइसिस में बिहार और बंगाल के रेबेलियन को शांत करने के लिए भेजा गया था, जो कि एक मिलिट्री ऑपरेशन था। इसके अलावा हम लोगों ने पिछली वीडियो में लैंड रिफॉर्म्स को पढ़ते हुए देखा था कि राजा टोडरमल ने ही दहशाला और जब्ती सिस्टम को डिवाइस और इंट्रोड्यूस किया था और ये एक सिविल फंक्शन था। तो Akbar के समय में इस इंपीरियल सर्विस में बहुत सारे गवर्नमेंट ऑफिशियल्स काम करते थे और इसीलिए ज़रूरत थी इस इंपीरियल सर्विस को रेगुलेट करने की। और इस इंपीरियल सर्विस को रेगुलेट करने के लिए Akbar ने एक नया सिस्टम इवॉल्व किया जिसे कहा गया Mansabdari System. इस Mansabdari System में हर एक ऑफिसर को एक मनसब यानी रैंक असाइन की जाती थी। एक्चुअली ये जो वर्ड है मनसब, ये एक अरेबिक वर्ड मनसिब से डिराइव हुआ है, जिसका मतलब होता है पोस्ट, ऑफिस, रैंक या स्टेटस। Mansabdari System में इसे आप रैंक कंसीडर कर सकते हैं और Akbar के समय में Mansabdari System में लोवेस्ट रैंक 10 हुआ करती थी और हाईएस्ट रैंक हुआ करती थी 5000। हालांकि Akbar का रूल ख़त्म होते होते हाईएस्ट रैंक को 5000 से बढ़ाकर 7000 कर दिया गया था और 7000 की ये लिमिट औरंगज़ेब के रूल के दौरान भी रही। और Akbar के समय में 7000 मनसबदारी रैंक पर दो ऑफिशियल्स हुआ करते थे, मिर्ज़ा अजीज़ कोका और राजा मानसिंह। इन दोनों ही ऑफिशियल्स के बारे में हम पहले बात कर चुके हैं। हमने देखा था कि जब Akbar ने गुजरात कॉन्क्वेस्ट किया था तो इस कॉन्क्वेस्ट के बाद गुजरात का गवर्नर उन्होंने अपने फोस्टर ब्रदर मिर्ज़ा अजीज़ कोका को बनाया था। तो वैसे तो इन जनरल रैंक 10 से लेकर 7000 के बीच में जितनी भी रैंक्स हैं उन सभी रैंक्स पर काम करने वाले ऑफिशियल्स को मनसबदार ही कहा जाता था। लेकिन फिर भी इन सभी को तीन कैटेगरीज में बांटा गया। ऐसे नोबल्स या ऑफिसर्स जिनकी रैंक 10 से लेकर 500 तक है उनको मनसबदार कहा गया। 500 से लेकर 2500 तक की रैंक के नोबल्स को आमिर्स कहा गया और 2500 से लेकर 7000 तक की रैंक के ऑफिसर्स को कहा गया अमीर उम्दा या फिर उम्दा आज़म। अब ये सिस्टम काम कैसे करता था इसे समझने के लिए हम लोग लोवेस्ट लेवल मनसबदार यानी जिसका मनसब 10 है यानी रैंक 10 है उसको कंसीडर करेंगे। तो बेसिकली हर एक मनसब रैंक को दो रैंक्स में डिवाइड किया गया था, जाट और सवार। तो ये जो जाट और सवार हैं ये भी रैंक्स ही हैं।
जाट रैंक आपके पर्सनल स्टेटस, आपकी एडमिनिस्ट्रेटिव हायरार्की और साथ ही साथ आपकी सैलरी को डिटरमिन करता था। और सवार रैंक आपकी मिलिट्री कैपेबिलिटी और लीडरशिप को दर्शाता है, क्योंकि ये डिटरमिन इस बात पर होता है कि आपने कितने कैवलरी मैन यानी सवार्स को मेंटेन करके रखा हुआ है। तो अब तक की हमारी अंडरस्टैंडिंग ये बनी कि हर एक मनसबदार की दो और रैंक होती हैं, जाट रैंक और सवार रैंक। जाट रैंक एग्जैक्टली वही रैंक होगी जो कि आपकी मनसबदार रैंक है, और ये दर्शाता है आपके पर्सनल स्टेटस, आपकी पोजीशन इन एडमिनिस्ट्रेटिव हायरार्की और आपकी सैलरी को। और दूसरी तरफ सवार रैंक इस बात पर डिपेंड करती है कि आपने कितने कैवलरी मैन यानी सवारों को अपने पास मेंटेन करके रखा हुआ है, और इन सवारों को रिक्रूट करने की पूरी जिम्मेदारी इन्हीं मनसबदारों की होती थी। तो इवन दो आपकी मनसबदारी रैंक टेन है, लेकिन आपने सिर्फ तीन कैवलरी मैन्स को ही रिक्रूट करके रखा हुआ है, तो आपकी जाट रैंक टेन होगी और सवार रैंक सिर्फ थ्री होगी। अगर आप दो और कैवलरी मैन्स को रिक्रूट कर लेते हो तो आपकी सवार रैंक बढ़ के हो जाएगी फाइव। और आपके पास ऑप्शन है कि आप और कैवलरी मैन्स को रिक्रूट करके आप अपनी सवार रैंक को जाट रैंक के बराबर तक ले जा सकते हो। बट Mansabdari System में यहाँ पर एक कैच है। कैच ये है कि अगर आपने एक कैवलरी मैन के ऊपर सिर्फ एक घोड़ा रिक्रूट किया है तो इसे हाफ सवार माना जाएगा। यानी अगर आपके पास दस कैवलरी मैन और दस घोड़े हैं तो आपकी सवार रैंक टेन नहीं बल्कि फाइव ही रहेगी। अगर आपको अपनी सवार रैंक टेन करनी है तो आपको इसके ऊपर दस घोड़े और रिक्रूट करने पड़ेंगे। इसका मतलब ये हुआ कि एक सवार का मतलब है एक कैवलरी मैन और दो घोड़े। ये प्रोविज़न इसलिए किया गया था कि मार्च के दौरान पहला घोड़ा थक जाएगा तो लड़ाई शुरू होने से पहले आप पहले वाले घोड़े को रेस्ट देते हो और जो घोड़ा बिल्कुल फ्रेश है आप उस पर बैठकर युद्ध लड़ते हो। और इसी तरह नेक्स्ट डे आप इस घोड़े को रेस्ट दोगे और लड़ाई में उस घोड़े को लेकर जाओगे जिसने कल रेस्ट किया था। तो आप समझ पा रहे होंगे कि कैवलरी की एफिशिएंसी को मेंटेन करने के लिए क्यों हर एक कैवलरी मैन के ऊपर दो घोड़े नेसेसरी थे। अब आता है यहाँ पर एक और इम्पोर्टेंट कंसेप्ट, और कंसेप्ट ये है कि हर एक मनसब रैंक के ऊपर तीन कैटेगरीज एग्जिस्ट किया करती थी, जिन्हें डिटरमिन किया जाता था उसकी जाट रैंक और सवार रैंक के बेस पर। ये तीन कैटेगरी थी, फर्स्ट कैटेगरी मनसबदार, सेकंड कैटेगरी मनसबदार और थर्ड कैटेगरी मनसबदार। अगर मनसबदार की सवार रैंक उसकी जाट रैंक के बराबर है तो उसे उसकी रैंक का फर्स्ट कैटेगरी मनसबदार कहा जाएगा। अगर सवार रैंक जाट रैंक की हाफ या उससे ज़्यादा है तो उसे उसकी रैंक का सेकंड कैटेगरी मनसबदार कहा जाएगा। और अगर सवार रैंक जाट रैंक की हाफ से भी कम है तो उसे उसकी रैंक का थर्ड कैटेगरी मनसबदार कहा जाएगा। और क्योंकि हमारे इस एग्जाम्पल में जाट रैंक और सवार रैंक बिल्कुल बराबर हैं, इसीलिए इस मनसबदार को इसकी रैंक का फर्स्ट कैटेगरी मनसबदार कहा जाएगा।
तो अब तक हम लोगों ने देखा कि एक मनसबदार की रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है कि वो अपनी जाट रैंक के बराबर सवार्स को रिक्रूट करें, लेकिन सिर्फ सवार्स को रिक्रूट कर लेने पर ही मनसबदार की रिस्पॉन्सिबिलिटी ख़त्म नहीं होती। उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है कि वो इन सभी सवार्स को मुग़ल आर्मी में एनरोल करवाएं। और ये एनरोलमेंट एक बहुत ही इंपॉर्टेंट स्टेप है, क्योंकि यहाँ पर बहुत ही बारीकी के साथ ये चेक होता था कि जिन सवार्स को मनसबदार ने रिक्रूट किया है क्या वो एक्सपीरियंस हैं और वेल माउंटेड हैं कि नहीं। तो इसका मतलब ये हुआ कि मनसबदार द्वारा रिक्रूटेड अगर किसी भी सवार को अयोग्य पाया गया तो इससे मनसबदार की सवार रैंक डायरेक्टली इम्पैक्ट होगी। और घोड़ों की क्वालिटी को लेकर तो बहुत ही ज़्यादा बारीकी से चेकिंग होती थी, क्योंकि मुग़ल आर्मी में सिर्फ अच्छी क्वालिटी के अरबी और इराकी ब्रीड के घोड़ों को ही एम्प्लॉय किया जा सकता था। तो अच्छी नस्ल के घोड़े पाए जाने पर ही उन्हें एनरोल किया जाता था और एनरोलमेंट के टाइम पर हर एक घोड़े की ब्रांडिंग की जाती थी थ्रू द इम्पीरियल मार्क, जिसे दाग कहा जाता था। तो दाग सिस्टम जो अलाउद्दीन खिलजी ने शुरू किया था उस सिस्टम को यहाँ पर भी कंटिन्यू किया जा रहा था। इसी तरह अगर कैवलरी मैन भी मुग़ल क्राइटेरिया को सेटिस्फाई करता और फिट पाया जाता तो उसका एक डिस्क्रिप्टिव रोल तैयार किया जाता था जिसे चेहरा कहा जाता था। और कहा जा सकता है कि Akbar ने ये सिस्टम भी अलाउद्दीन खिलजी से ही बोरो किया था, क्योंकि अलाउद्दीन खिलजी के समय में भी हर एक सोल्जर का डिस्क्रिप्टिव रोल मेंटेन किया जाता था, हालांकि उस समय इसे कहा जाता था हुलिया। तो ये तो बात हुई सवार्स के एनरोलमेंट की, लेकिन सवार्स को रिक्रूट और एनरोल करने पर ही मनसबदार की रिस्पॉन्सिबिलिटी ख़त्म नहीं होती। उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो पूरी की पूरी कंटिंजेंट तैयार करे, जिसमें सवार्स के अलावा तीरंदाज यानी बोमैन, मस्किटियर्स यानी बंदूकची और सैपर्स और माइनर्स जो कि फोर्टिफिकेशन को ध्वस्त करने के लिए यूज़ होते हैं, उन सबको भी रिक्रूट करने की ज़रूरत होती है। और Akbar का निर्देश था कि हर एक कंटिंजेंट को मिक्स रखा जाए, यानी उसमें कुछ लोग Mughals हों, कुछ सोल्जर्स पठान, कुछ हिंदुस्तानी और कुछ राजपूत भी हों। ऐसा इसलिए क्योंकि Akbar चाहता था कि किसी भी कंटिंजेंट में ट्राइबलिज्म और रीजनलिज्म की भावना ना हो, क्योंकि ये ऐसी फोर्सेस हैं जो कई बार विद्रोह को जन्म दे सकती हैं। तो जब एक मनसबदार इन लाइंस पर अपने कंटिंजेंट को मेंटेन कर लेता है तो भी ज़रूरत होती है कि मनसबदार अपने कंटिंजेंट का पीरियोडिक इंस्पेक्शन करवाते रहे। और इस इंस्पेक्शन के लिए Akbar ने अलग से एक टीम बनाई हुई थी, जिस टीम के सामने ये इंस्पेक्शन होता था और हर एक मनसबदार को एक शेड्यूल दे दिया जाता था और उसी शेड्यूल के हिसाब से हर एक मनसबदार को अपने कंटिंजेंट लेकर इस इंस्पेक्शन टीम के पास आना होता था। इस इंस्पेक्शन के दौरान कंटिंजेंट के हर एक सोल्जर को उसके डिस्क्रिप्टिव रोल यानी चेहरे के अगेंस्ट वैलिडेट किया जाता था और साथ ही साथ हर एक घोड़े के ऊपर दाग यानी इम्पीरियल ब्रांडिंग को चेक किया जाता था ताकि घोड़ों की अदला बदली को रोका जा सके।
तो हमने देखा कि कंटिंजेंट को मेंटेन करने की जिम्मेदारी तो मनसबदार की है, लेकिन क्वेश्चन ये है कि इस कंटिंजेंट में जो सोल्जर्स हैं उनको पे कौन करता था। तो इसका आंसर ये है कि इनको कैश में पे किया जाता था और इनको पेमेंट मनसबदार खुद करता था। और इसीलिए हमें ये भी जानने की ज़रूरत है कि मनसबदार की सोर्स ऑफ इनकम क्या है। तो इसके बारे में हम लोगों ने पहले भी बात की है कि मनसबदार को उसकी पर्सनल सैलरी मिलती थी बेस्ड ऑन his Jat rank, और ये पर्सनल सैलरी उसे कई बार जागीर की फॉर्म में असाइन होती थी और कई बार कैश की फॉर्म में भी, बट ज़्यादातर ये जागीर की फॉर्म में ही असाइन होती थी और जागीर का ये असाइनमेंट हेरिडिटरी नहीं होता था। तो मनसबदार को असाइन होने वाली जागीर उसे कुछ इस तरह से असाइन होती थी कि उससे मिलने वाला लैंड रेवेन्यू जो कि कैश की फॉर्म में ही होता था वो सफिशिएंट हो मनसबदार के कंटिंजेंट को मेंटेन करने के लिए भी और साथ ही साथ उसकी पर्सनल सैलरी भी उसमें इंक्लूडेड हो। तो चाहे मनसबदार को उसकी पर्सनल सैलरी कैश की फॉर्म में दी जाए या फिर जागीर की फॉर्म में असाइन की जाए, लेकिन ये सैलरी इतनी अच्छी खासी होती थी कि उस समय मुग़ल मनसबदार्स को वर्ल्ड की हाईएस्ट पेड सर्विस माना जाता था। एग्जाम्पल के लिए एक मनसबदार जिसकी रैंक 5000 है उसको 30,000 पर मंथ की सैलरी मिलती थी, और अगर मनसबदार की रैंक 3000 है तो उसको पर मंथ सैलरी मिलती थी 17,000। और अगर बात करें मनसबदार ऑफ रैंक 1000 तो उसकी सैलरी होती थी 8,200 पर मंथ। तो आप समझ सकते हैं कि ये एक बहुत बड़ी सैलरी थी। इसे आप अगर कंपेयर करेंगे एक कैवलरी मैन यानी एक सवार से, तो उसे मिलती थी 20 रुपये पर मंथ। तो आप सोच के देखिए कि एक कैवलरी मैन जो कि काफ़ी हाईली वैल्यूड थे उस समय, उनको अगर 20 रुपीज़ पर मंथ मिल रहे हैं और मनसबदार को 30,000, 17,000 और 8,000 पर मंथ की सैलरी मिल रही है, तो कितना ज़्यादा डिफरेंस है यहाँ पर, बिल्कुल रेंज ही अलग है। अच्छा, एक चीज़ और, कंटिंजेंट के अलावा ट्रांसपोर्ट कॉप्स की भी ज़रूरत होती है जो कि आर्मी की मोबिलिटी को बढ़ाते हैं। इसके अलावा कार्ट्स, हॉर्सेस, कैमल्स, म्यूल्स और एलिफेंट्स की भी ज़रूरत होती है। तो वैसे तो एलिफेंट्स का इस्तेमाल लड़ाई में भी होता था और ट्रांसपोर्टेशन में भी, लेकिन ज़्यादातर चीज़ें जो यहाँ पर मेंशन हैं जैसे कि ट्रांसपोर्ट कॉप्स, कार्ट्स और म्यूल्स, इन चीज़ों का इस्तेमाल ज़्यादातर ट्रांसपोर्टेशन और एक तरह से सपोर्ट स्टाफ की तरह होता था। Akbar की एक्सपेक्टेशन होती थी कि हर एक मनसबदार कंटिंजेंट के अलावा अपने लेवल पर कुछ transport corps, carts, horses, camels, mules और एलिफेंट्स को भी मेंटेन करेगा। इसका मतलब ये हुआ कि मनसबदार के काफ़ी सारे एक्सपेंसेस इन चीज़ों को मेंटेन करने में भी होते थे। हालांकि बाद में Akbar ने इन सब चीज़ों को सेंट्रली मेंटेन करना शुरू कर दिया था, लेकिन इसके बावजूद हर एक मनसबदार से उनकी रैंक के अकॉर्डिंग उनसे कुछ पेमेंट ली जाती थी। तो अब तक की इस वीडियो में हम लोगों ने एक मनसबदार की रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को समझा और देखने की कोशिश की कि एक लोएस्ट लेवल मनसबदार की रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ क्या-क्या होती हैं, क्योंकि Akbar के Mansabdari System में किसी भी नए इंसान को जनरली लो लेवल मनसब पे ही अपॉइंट किया जाता था।
हाँ, ये अलग बात है कि राजा के बेटे या फिर राजा के मैट्रिमोनियल अलायंसेज में जो रिलेटिव्स हैं उनको डायरेक्टली हायर मनसब असाइन होता था, लेकिन जनरल सेंस में अगर लोगों को शुरुआत करनी है तो वो लोवेस्ट रैंक से शुरुआत करते थे। बट अपॉर्चुनिटीज़ की कमी उनके पास भी नहीं थी। लोवेस्ट रैंक से शुरू करके मेरिट के बेस पर वो काफ़ी आगे तक जा सकते थे। और अगर बाई चांस उन्होंने अपने आप को एम्परर की नज़रों में प्रूव कर दिया तो प्रमोट हो होकर वो अमीर भी बन सकते थे और अमीर है उम्दा भी। और Mansabdari System में प्रमोशन के साथ साथ ये भी ऑप्शन था कि अगर आप ठीक से काम नहीं कर रहे हो तो पनिशमेंट के रूप में आपको डिमोट भी किया जा सकता है। तो अब तक की इस वीडियो में हम लोग Mansabdari System को काफ़ी अच्छे से समझ चुके हैं, बट यहाँ पर हमें ये भी समझना ज़रूरी है कि कौन सी रैंक के मनसबदार किस रैंक के मनसबदारों के नीचे काम कर सकते हैं और किन के नीचे नहीं। तो इसके बारे में आईन अकबरी में ये कहा गया है कि अमीर्स और मनसबदार ऐसे अमीर या उम्दा के कंटिंजेंट में सर्व कर सकते हैं जिनकी रैंक उनसे दस गुना ज़्यादा है। इस चीज़ को एग्जाम्पल से समझते हैं। मान लीजिए एक अमीर या उम्दा का कंटिंजेंट है जिनकी रैंक है सेवन थाउजेंड, तो इसका मतलब ये हुआ कि ऐसे अमीर्स और मनसबदार जिनकी रैंक सेवन हंड्रेड या उससे कम है वो इस कंटिंजेंट में सर्व कर सकते हैं। यही सेम चीज़ अप्लाई होती है जब हम देखते हैं कि किस तरह के मनसबदार कंटिंजेंट्स अमीर्स के कंटिंजेंट में सर्व कर सकते हैं। एग्जाम्पल के तौर पर अगर हम कहें कि अमीर की मनसब रैंक अगर टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड है तो इसका मतलब ये होगा कि ऐसे मनसबदार्स जिनकी रैंक टू फिफ्टी या उससे कम है वो अपने कंटिंजेंट्स इस अमीर कंटिंजेंट में सर्व कर सकते हैं। अब आपके लिए एक क्वेश्चन है, आप ये बताइए कि ऐसा मनसबदार जिसकी रैंक फाइव हंड्रेड है, क्या उसके कंटिंजेंट में कोई दूसरा मनसबदार अपने कंटिंजेंट्स को सर्व करवा सकता है जिसकी रैंक फिफ्टी या उससे कम है? इसका आंसर है नो। Mansabdari System में एक मनसबदार अगर कितना भी छोटा है वो किसी दूसरे मनसबदार के लिए सर्व नहीं कर सकता। Mansabdari System को वैसे तो हम लोगों ने पूरी तरह से कवर कर लिया है, लेकिन वीडियो को ख़त्म करने से पहले हमें ये भी जान लेना चाहिए कि Mansabdari System का आइडिया क्या एक यूनिक आइडिया था या इससे पहले भी इस तरह का कोई सिस्टम था जहाँ से ये सिस्टम इन्फ्लुएंस हुआ था। तो वैसे तो Mansabdari System एक बहुत ही डिस्टिंक्टिव और यूनिक सिस्टम था और इस तरह का सिस्टम ना तो इंडिया में एग्जिस्ट करता था और ना ही इंडिया के बाहर। लेकिन अगर बात की जा रही है सिर्फ इन्फ्लुएंस की, तो ये कहा जा सकता है कि चंगेज़ खान क्योंकि अपनी आर्मी को ऑर्गेनाइज करते थे डेसिमल बेसिस पर, जिसमें लोवेस्ट यूनिट टेन हुआ करती थी और हाईएस्ट यूनिट में टेन थाउजेंड सोल्जर्स हुआ करते थे, जिस यूनिट को तोमान कहा जाता था और इसको जो हेड करता था उसे कहा जाता था खान। तो ऐसा माना जाता है कि हो सकता है कि Akbar का Mansabdari System इस सिस्टम से थोड़ा बहुत इन्फ्लुएंस हुआ हो। इनफैक्ट दिल्ली सल्तनत के मिलिट्री सिस्टम में क्योंकि इस तरह की टर्म्स को यूज़ किया गया है, जैसे सादीज़ और हज़ाराज, सादीज़ यानी हंड्रेड और हज़ाराज यानी थाउजेंड, तो ऐसा लगता है कि दिल्ली सल्तनत का मिलिट्री सिस्टम भी कहीं ना कहीं चंगेज़ खान के डेसिमल बेसिस वाले सिस्टम से थोड़ा बहुत इन्फ्लुएंस रहा हो। तो आज की इस वीडियो में हम लोगों ने Mansabdari System को पूरी तरह से कवर कर लिया है। Thank you so much for watching and supporting Bookstawa.